आइए क्लास अब बात करते हैं Amines की बेसिक स्ट्रेंथ की एक्वस फेज में, यानी कि जब वहाँ पर जल भी मौजूद हो। तो क्लास एक्वस फेज में Amines की जो बेसिक स्ट्रेंथ होती है उसको जो फैक्टर सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है वो है extent of hydrogen bonding in water, जिससे क्या होता है कि जो बनने वाले आयंस हैं उनकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है सॉल्वेशन के द्वारा। क्योंकि क्लास ये तो हम समझ ही चुके हैं कि जब कोई भी एमीन एक प्रोटॉन को लेगा तो वो अपना कॉन्जुगेट एसिड यानी कि एक पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन फॉर्म करेगा, और वो पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उतना ही ज़्यादा Amines का बेसिक कैरेक्टर होगा। तो आइए समझते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग के द्वारा इस प्रकार के आयंस कैसे स्टेबलाइज्ड होते हैं। सबसे पहले हमने लिया है वन डिग्री एमीन से बनने वाला आयन। अब अगर यहाँ पर हम हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करें तो ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो क्लास यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग हुई है एक आयन के साथ, और जितनी ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है उतनी ही ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है उस आयन की। इसको हम बोलते हैं stability of ions by solvation. और क्लास अब अगर हम एक टू डिग्री एमीन के आयन को देखेंगे तो ये तो हम पहले ही प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि टू डिग्री एमीन के जो आयन होगा उसमें नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम होंगे और इसलिए वहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के चांसेस भी कम होते हैं। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार से एक टू डिग्री एमीन का आयन कम हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है वन डिग्री एमीन के आयन के तुलना में। तो क्लास ये है एक टू डिग्री एमीन से बना हुआ हमारा आयन। यहाँ पर ये वाला हाइड्रोजन और केवल ये वाला हाइड्रोजन ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम है, तो इसलिए स्टेबिलिटी भी कम होगी। और इसी प्रकार से अब देखते हैं एक थ्री डिग्री एमीन के आयन को। यहाँ पर केवल एक ही हाइड्रोजन है तो केवल एक ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। तो क्लास यहाँ पर आप बहुत ईजिली कंपेयर कर सकते हैं कि जैसे जैसे हम वन डिग्री से थ्री डिग्री एमीन की तरफ जा रहे हैं तो उनसे बनने वाले आयंस की नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग घटती जा रही है और इसीलिए उनकी स्टेबिलिटी भी घटती जा रही है, और स्टेबिलिटी घटने के साथ साथ उनका बेसिक कैरेक्टर भी डिक्रीज हो रहा है। तो यहाँ से हम बहुत ईजिली तुलना कर सकते हैं कि वन डिग्री एमीन को सबसे ज़्यादा बेसिक होना चाहिए, जबकि थ्री डिग्री एमीन को सबसे कम बेसिक होना चाहिए। लेकिन क्लास केवल यही फैक्टर इकलौता फैक्टर नहीं है जो Amines के एक्वस फेज में बेसिक कैरेक्टर को डिफाइन करता है। आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो एक्वस मीडियम में Amines के बेसिक कैरेक्टर को डिफाइन करते हैं। तो क्लास Amines का बेसिक कैरेक्टर डिपेंड करता है सबसे पहले इंडक्टिव इफेक्ट पे।
सॉल्वेशन इफेक्ट पे, जो हमने अभी अभी समझा, और स्टेरिक हिंड्रेंस पे। ये हमारे पास एक वन डिग्री एमीन है, ये टू डिग्री एमीन है और ये है थ्री डिग्री एमीन। अब क्लास इंडक्टिव इफेक्ट और सॉल्वेशन इफेक्ट कैसे काम करते हैं वो तो हम समझ चुके हैं। अब बात करते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस की। तो क्लास स्टेरिक हिंड्रेंस का फंडा बहुत सीधा सीधा है कि जैसे जैसे Amines पर नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप्स बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे स्टेरिक हिंड्रेंस भी बढ़ती जाती है। अब अगर हम इन तीनों प्रकार के Amines की तुलना करें, यानी कि इनके डिफरेंट इफेक्ट्स को हम कंपेयर करें, तो हम कह सकते हैं कि वन डिग्री एमीन में सबसे कम प्लस आई इफेक्ट होगा क्योंकि केवल एक ही आर है। टू डिग्री एमीन में वन डिग्री की तुलना में ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा, जबकि थ्री डिग्री एमीन में सबसे ज़्यादा प्लस आई इफेक्ट होगा क्योंकि तीन एल्काइल ग्रुप नाइट्रोजन से अटैच्ड हैं। तो इस आधार पर तो सबसे ज़्यादा बेसिक होना चाहिए थ्री डिग्री एमीन। अगर हम सॉल्वेशन इफेक्ट की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो सॉल्वेशन होगा वो होगा वन डिग्री एमीन के केस में, जो कि हम ऑलरेडी देख चुके हैं। उससे थोड़ा कम होगा टू डिग्री एमीन के केस में और सबसे कम सॉल्वेशन इफेक्ट होगा थ्री डिग्री एमीन के केस में। अगर हम स्टेरिक हिंड्रेंस की बात करें तो वो भी नंबर ऑफ आर ग्रुप्स पर डिपेंड करता है, तो इसीलिए सबसे कम होगा steric hindrance one degree amine में, उससे थोड़ा ज़्यादा होगा टू डिग्री एमीन में और सबसे ज़्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस होगा थ्री डिग्री एमीन में। और क्लास स्टेरिक हिंड्रेंस जितना ज़्यादा होगा Amines को अपना लोन पेयर डोनेट करने में उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। और अगर एमीन लोन पेयर डोनेट नहीं कर पाएगा तो वो अपना बेसिक कैरेक्टर भी शो नहीं कर पाएगा। तो इस हिसाब से अगर हम स्टेरिक फैक्टर को देखें तो थ्री डिग्री एमीन सबसे कम बेसिक होना चाहिए। तो क्लास ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया है क्योंकि कोई इफेक्ट कहता है कि थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा बेसिक होगा, जबकि दूसरा फैक्टर कहता है कि थ्री डिग्री सबसे कम बेसिक होगा। तो Amines का जो रिजल्टेंट बेसिक कैरेक्टर हम फाइंड करते हैं वो इन तीनों इफेक्ट्स के कॉम्बिनेशन से करते हैं। तो आइए ओवरऑल बेसिक स्ट्रेंथ या बेसिक कैरेक्टर देखते हैं Amines का, जो कि उन तीनों ही फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो क्लास ये है अमोनिया, जो कि बेसिक इन नेचर होता है, और इसमें अगर हम H की जगह पे आर ग्रुप लगाते हैं और वो आर ग्रुप मिथाइल ग्रुप होता है, उस केस में इससे ज़्यादा बेसिक होगा थ्री डिग्री एमीन, उससे ज़्यादा बेसिक होगा वन डिग्री एमीन और सबसे ज़्यादा बेसिक होता है टू डिग्री एमीन। तो क्लास यहाँ पर आप इनका ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी देख सकते हैं।
और अगर मिथाइल सब्स्टिट्यूएंट है तो इसको हम 213, क्योंकि आप देख सकते हैं 2 डिग्री, 1 डिग्री, 3 डिग्री, तो 213 या सिंपली 213 कोड से भी याद रख सकते हैं। ऑन the other hand अगर हमारा सब्स्टिट्यूएंट इथाइल है, जो कि मिथाइल की तुलना में थोड़ा बल्कियर ग्रुप है, तो क्लास तब भी सबसे वीक जो आपका बेस होगा वो अमोनिया होता है। उससे स्ट्रांग होता है इथाइल एमीन, जो कि एक 1 डिग्री एमीन है। उससे ज़्यादा बेसिक होता है 3 डिग्री एमीन और सबसे ज़्यादा बेसिक होता है 2 डिग्री एमीन। तो क्लास यहाँ पर जो हमारा ऑर्डर है वो कुछ इस प्रकार से होता है। तो अगर इथाइल सब्स्टिट्यूएंट हो तो हमारा कोड ऑफ बेसिसिटी हो जाता है 231। तो स्टूडेंट्स ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है। मिथाइल अगर सब्स्टिट्यूएंट है तो 213, जबकि इथाइल सब्स्टिट्यूएंट है तो 231।